नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज उनतीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, अभी इनकी स्वास्थ्य में परेशानी चल रही है, वो कब ठीक होगी? एक एक्सीडेंट हुआ था इनका, और आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी, वैवाहिक जीवन कैसा रहेगा, और इनको किसी ने कहा कि ये करोड़पति अरबपति बनने वाले हैं, इसकी क्या, इसमें क्या सच्चाई है? और इनके हाथ पर इनको ऐसा लगता है कि letterX का साइन बन रहा है, मिस्टीरियस एक्स का साइन बन रहा है, तो इससे साइन का क्या अर्थ है? तो ये इनके कुछ क्वेश्चंस हैं। तो आप निश्चिंत रहिए, आपके सारे ही प्रश्नों पर हम बारीकी के साथ सुनेंगे और बारीकी के साथ चलने का प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले हम आपको बताना चाहेंगे कि आपके हथेली पर एक क्रॉस तो बन रहा है और इनको थोड़ा विस्तार पूर्वक समझना है कि इस क्रॉस का एग्जैक्टली में क्या अर्थ होता है। और ये हो सकता है बहुत से लोगों को विस्तार पूर्वक समझना हो, क्योंकि बहुत प्रकार की भ्रांति फैली हुई है, जिसके एवज में कुछ कुछ कहते हैं, कुछ और कुछ, कोई कुछ कहते हैं, मतलब समझ में नहीं आती, कुछ कंफ्यूजन सा रहता है। क्या सही में ये साइन आपको इतना ज़्यादा पैसा देता है? तो पहले तो समझिए साइन बनता कहाँ है और कैसे बनता है, इसके एक्यूरेसी को कैसे देखा जाता है, और नो डाउट ये शुभ साइन होता है तो किस रीजन से ये शुभ होता है। इन सारे ही टॉपिक पर हम थोड़ा विस्तार पूर्वक वीडियो लाए हैं, तो वीडियो को बड़ी स्पष्टता से समझना और अपने डाउट्स को पूर्णतः क्लियर करना। तो सबसे पहले चीज, ये जो क्रॉस है ना, ये बनता आपके मस्तिष्क रेखा और हृदय रेखा के बीच है। अब कुछ कहते हैं ये तो आपको करोड़पति बना देगा, कुछ कहते हैं ये आपको अरबपति बना देगा, लेकिन लोग कहते हैं मतलब समझा नहीं पाते। नो डाउट ये साइन आपको पैसा देता है, नो डाउट, लेकिन अब रिक्शे वाले के हाथ पर होगा तो क्या वो भी करोड़पति बन जाएगा? तो हो सकता है कि ऐसे, ऐसा साइन बहुत से लोग के हाथ पर वो करोड़पति क्यों ना बन गया। तो सब चीज़ को देखने का एक नज़रिया होता है और कहीं ना कहीं टर्म एंड कंडीशंस होते हैं। तो टर्म एंड कंडीशंस आज हम पूर्णतः समझाने का प्रयास करेंगे। तो ये वाला जो एग्जैक्टली आपको दिख रहा है ना, उसको हम क्रॉस मान लेते हैं, इस साइन को हम क्रॉस मान लेते हैं, ठीक है। और इसको हम कह सकते हैं कि एकदम एग्जैक्टली इस बीच से दो ट्रायंगल भी है। इसको हम इस बीच से एक लाइन अगर ड्रॉ करें, आप समझिएगा फिर से, ये अगर हम बीच से एक लाइन ड्रॉ करें तो एक दो ट्रायंगल भी हम इसको कह सकते हैं। और दो एग्जैक्ट ट्रायंगल आपके मस्तिष्क रेखा और आपके हृदय रेखा के बीच में बना तो उसको हम क्रॉस कह लेते हैं, ये भी हम कह सकते हैं। तो अब ये इतना इंपॉर्टेंट साइन क्यों बन जाता है? नो डाउट मैं भी कह रहा हूं, मैं व्यक्तिगत रूप से ये कह रहा हूं कि इसके बड़े अच्छे फल आते हैं जिंदगी पर, क्यों आते हैं ये समझना। अब लाइंस को समझने से पहले वो किस किस रेखा, अब साइंस को समझने से पहले वो किस किस रेखा से बना है इसको समझना बड़ा महत्वपूर्ण है।
क्योंकि जब आप वो समझ जाओगे ना तो फिर इसके फल का आकलन कर पाओगे। अब देखो ये क्रॉस जो बनता है ये किस रेखा से बनता है, कौन कौन सी रेखाएँ इसमें इन्वॉल्व रहती हैं, पहले उसको समझो। पहले तो ये समझो कि ये क्रॉस एग्जैक्टली में बनता कैसे है। जिसके भी हाथ पर मस्तिष्क रेखा हृदय रेखा के बीच में इतनी एक्यूरेसी के साथ कोई क्रॉस दिखे और इतनी एक्यूरेसी नीट एंड क्लीन अवस्था में दिखे बिना किसी दाग धब्बे के, तो समझना ये मिस्टीरियस एक्स साइन है, जो कि बहुत ही कम हथेली पर बहुत ही एग्जैक्ट बनता है। पहले तो लोग छटा जाएँगे एग्जैक्ट के ही संदर्भ में। अब किसी के हाथ पर ऐसे होती है तो उसको भी लोग क्रॉस ही बोल देते हैं और बोल देते हैं वो कुछ नहीं उसको मिल रहा। किसी के हाथ पर ऐसी होती है तो उसको भी लोग क्रॉस बोल देते हैं, इसको हम क्रॉस नहीं मानेंगे। और रेखाओं में स्ट्रेंथ हो जो ये रेखा से बननी, जैसे इस हाथ पर है एक देखो एग्जैक्ट एक रेखा है, बड़ी पतली सी है, बड़ी क्लियर है, और ये भी एक रेखा है बड़ी पतली क्लियर है, और मस्तिष्क रेखा हृदय रेखा के बीच बनी है। तो एग्जैक्टली में इसको ऐसे देखा जाएगा। अब ये किस किस लाइन से बना है उसको समझने का प्रयास करिए। एक तो इसमें इन्वॉल्व है मस्तिष्क रेखा, दूसरा इसमें इन्वॉल्व है आपकी हृदय रेखा, जो कि काफी मुख्य रेखाओं के रूप से आपके हथेली पर अवस्थित होती है। मस्तिष्क रेखा कहीं ना कहीं आपके दिमाग के विकसित नेचर को दर्शाता है, हृदय रेखा आपको ताकतवर या ताकत प्रदान करता है। अगर ये दोनों रेखा संतुलित होती है तो जातक ऐसे भी बहुत पैसा कमाते हैं, समझना, क्योंकि अच्छे ताकतवर हृदय के व्यक्ति हैं आप, अच्छे दिमागी व्यक्ति हैं, तो पैसा जिंदगी पर क्यों ना कमाओ और पैसा जिंदगी पर क्यों नहीं कमाओगे। ये तो बड़ी क्लियर सी बात है और बड़ी क्लियर सी विजन इसमें रखना, आप एकदम कंसेप्ट क्लियर रखना। इसके उपरांत अब और कौन सी रेखा इसमें इन्वॉल्व है, ये यहाँ से एक रेखा चली ना, इसको हम भाग्य रेखा बोलते हैं, और यहाँ से एक और रेखा चली, ये एक कॉमन रेखा है जो कि बड़ी यूनिक रेखा होती है। तो ये एक तो मस्तिष्क रेखा को इन्वॉल्व कर लिया इसने, दूसरा इसने हृदय रेखा को इन्वॉल्व कर लिया, जो कि अगर सटीक होगी, अगर एकदम संतुलित होगी, तभी ये एग्जैक्टली में क्रॉस बनेगा हाथ पर, अदरवाइज नहीं बनेगा। तो पहला एक कंसेप्ट है। दूसरा कंसेप्ट है कि इसमें तो भाग्य रेखा भी इन्वॉल्व हो गया, और जैसा मैंने बताया है कि अगर भाग्य रेखा के पर एक कोई ट्रायंगल रहता है और अगर मस्तिष्क रेखा हृदय रेखा के बीच में भी कोई ट्रायंगल रहता है तो ये बड़ा ही शुभ फलदायी होता है। और भाग्य रेखा पर अगर कोई ट्रायंगल रहे तो वो तो शुभ फलदायी होता ही है। यहाँ पर दो दो ट्रायंगल है और मस्तिष्क रेखा हृदय रेखा के बीच में है, और इस, इस पोर्शन को हम एंजल्स का स्थान कहते हैं। मतलब यहाँ पर बड़ी ही अच्छी अच्छे योग डेवलप करते हैं स्क्वायर ट्रायंगल के रूप में। तो एक तो भाग्य रेखा के साथ बना एक ट्रायंगल, दूसरा मस्तिष्क रेखा पर भी एक ट्रायंगल बन गया, तीसरी मस्तिष्क रेखा संतुलित हो गई, चौथा हृदय रेखा संतुलित हो गया, पांचवा भाग्य रेखा बड़ा स्पष्ट हो गया। तो इस केस में जातक की जिंदगी क्यों नहीं बदलेगी? इस केस में जातक की जिंदगी क्यों नहीं बदलेगी? लटने की आवश्यकता नहीं है। कभी भी किसी भी साइन को समझने के लिए उसके फॉर्मेशन को थोड़ा सा, उसके फॉर्मेशन पर थोड़ा विचार कर लीजिए, शायद आप किसी भी चीज को बड़ी स्पष्टता के साथ समझ जाएँगे।
तो ये हंड्रेड परसेंट आपकी ज़िंदगी बदलती है। अब देखो, मैं अरबपति खरबपति का तो प्रॉमिस करूँगा नहीं, क्योंकि इसके उपरांत और भी अवस्थाएँ होती हैं, लेकिन ये छत्तीस से लेकर पचपन साल के बीच में कुछ बड़ी बड़ी सफलता जरूर देती है। हो सकता है कि आपका पराक्रम अच्छा रहा, आपका मेहनत अच्छा रहा और आपके लाइफ लाइन पर कोई राहु रेखा, कोई ऑब्स्टेकल के रूप में चीज़ें ना आए नहीं रहेंगी, तो आप निसंदेह करोड़पति अरबपति बन सकते हो। लेकिन मैंने वहां पर कुछ कंडीशंस बताए हैं, तो ये इनके मिस्टीरियस क्रॉस थे। अभी और भी चीज़ों पर हम विचार करेंगे। तो ये इनका पहला प्रश्न था, हो सकता है बहुत से लोगों का प्रश्न होता है। तो जी हाँ, ये साइंस निसंदेह आपको अच्छा फल देता है, लेकिन देखना सीखो कि ये साइन बना है कि नहीं। तो अभी हम चलते हैं और भी इनके प्रश्न पर। तो प्रश्न ही सुन रहे तो प्रश्न को ही क्लियर करते हैं। अब किसी ने इनको कहा करोड़पति अरबपति आप बनोगे, तो ठीक है, एक पॉजिटिव वाइब्स आपको मिली है, उसको आप बनाए रखिए, लेकिन अभी तो कुछ नहीं कर पाओगे आप। अभी छत्तीस वर्ष तक ना आपकी ज़िंदगी स्टार्ट भी नहीं होगी। आपकी ज़िंदगी, क्योंकि भाग्य रेखा बड़ी गड़बड़ है, आपकी ज़िंदगी स्टार्ट होगी छत्तीस में पैंतीस में के बाद, पैंतीस में के बाद का समझ लो। और अगर उस समय आपने मेहनत ज़्यादा कर लिया ना, तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है कि आप पैसा ज़िंदगी भर कमाओ, लेकिन हम करोड़पति अरबपति का प्रॉमिस तो करेंगे नहीं आपसे, क्योंकि जब अभी आपकी ज़िंदगी ही शुरू नहीं होगी तो करोड़पति अरबपति का प्रॉमिस क्या करना है। लेकिन इतना ज़रूर है कि आने वाले समय में आप इतना पैसा कमाओगे कि हो सकता है ये करोड़ रुपये भी आपको छोटा लगने लगे, ये मैं ज़रूर बोल सकता हूँ। लेकिन यहाँ पर से आपको प्रयास करना पड़ेगा, मेहनत करना पड़ेगा, क्योंकि कुछ यूनिक अवस्थाएं और भी आपके हथेली पर बन रही है, जैसे कि बुद्ध रेखा के संदर्भ में है। और भाग्य रेखा शुरुआती दौर से अच्छी थी, लेकिन इसी बीच में थोड़ी गड़बड़ हो गई है। आगे भी भाग्य रेखा ठीक ठाक चली है। सूर्य रेखा एक अच्छी है, तो ऐसे लोगों को ना तो नौकरी वोकरी करने का तो मन करता है नहीं, ऐसे लोग बिजनेस माइंडेड ही होते हैं और इनका बिजनेस को लेकर क्वेश्चंस भी था। तो जी हाँ, आप व्यापार कर पाओगे, क्योंकि केतु पर्वत पर बड़ा जबरदस्ता फिश बना है, बहुत ही कम हथेली पर ऐसा फिश साइन देखने को मिलता है। तो ये तो बड़े यूनिक अवस्था आपके हथेली पर अवस्थित है। और एक अच्छी जीवन रेखा है जो कुछ कुछ एजेस में तो बड़ी तकलीफ में थी, बाकी आगे कुछ प्रगति गई होगी जो भी मैं दिखाऊंगा। तो ये प्रश्न थे। बाकी एक प्रश्न बच गया, जीवन रेखा का विस्तार पूर्वक एनालिसिस, तो उसको हम अभी ही दिखाएंगे, क्योंकि इनके हाथ पर जो एक तकलीफ इनको हुआ है, थोड़ी एक्सीडेंट हुई थी, तो उनके हाथ पर ये अवस्थाएं मौजूद थी, थोड़ी लापरवाही तो आप में है, तो लापरवाही ज़्यादा ना करें तो उचित रहेगा। बाकी और भी बहुत प्रकार की चीज़ें हैं जैसे मैं दिखाऊंगा। देखो, बचपन से ही काफ़ी मतलब शौकीन व्यक्ति रहे हैं और ज़्यादातर ये लोग पढ़ाई लिखाई में इंटरेस्टेड होते हैं नहीं। बृहस्पति थोड़ी गड़बड़ है तो सर्किलबाजी बहुत करते हैं ज़िंदगी पर, और शुरुआती दौर में स्ट्रगल्स तो नहीं, चूंकि पैसे बहुत दिख रहे थे हमें, तो स्ट्रगल्स तो वैसा कोई विशेष मुझे दिखा भी नहीं आपके हथेली पर, लेकिन इतना ज़रूर है, इतनी एक बात मैं ज़रूर आपके हथेली पर से देख रहा हूँ कि आपकी जो ज़िंदगी रही है ना, ये बड़ी ही फ्लक्चुएटेड रही है। बचपन से थोड़ी फ्लक्चुएशंस आपके रहे हैं, जो कि हो सकता है पढ़ाई लिखाई का मन नहीं करता हो, पढ़ाई लिखाई में मन ही नहीं लगता हो, इन सब प्रकार की समस्याएं जो कि ज़्यादातर को परस्पर देखने को मिलती है।
तो ये ज़िंदगी चली एकदम से, और थोड़ी से ये लोग ना मतलब गलत रास्ते को पकड़ लेते हैं, गलत रास्ते पर चलने लगते हैं, जो कि उचित नहीं होता कभी भी। तो ये आप आज भी थोड़ा सा परहेज करना इस चीज़ को। और आपकी ज़िंदगी ठीक बीस साल के बाद ठीक थी, एक तरक्की आपकी तेईसवें वर्ष की आयु में थी, वहीं एक हल्की प्रॉब्लम्स थी और ज़िंदगी ठीक थी, एक बड़ी दिक्कत एक राहु रेखा के संदर्भ में आपके अट्ठाईसवें उनतीसवें के आसपास है, तो वहीं पर एक एक्सीडेंट हुआ था, तो वो योग थे, लेकिन ये एक्सीडेंट में कन्वर्ट इसलिए हो गया क्योंकि आपकी बृहस्पति थोड़ी गड़बड़ थी। और मैंने इनसे एक ही चीज़ कहा था, क्या उस समय आप आ, मतलब थोड़ी गड़बड़ अवस्था में थे क्या? तो इन्होंने कहा जी हाँ, थोड़ा सा मैं गड़बड़ था। तो कहने का अर्थ है कि आदतें थोड़ी बुरी हैं इनकी, बुरी थी, अब तो मत करना, आगे मत करना, नहीं तो और समस्याएँ आपकी होंगी, क्योंकि वो मुझे स्पष्ट दिख रहा है, थोड़े अज्ञानी टाइप का बिहेव करने लगते हैं, और जब तक आप अज्ञानी टाइप का बिहेव करते रहेंगे तब तक ज़िंदगी पर सफलता की उम्मीद भी कैसे आप कर सकते हैं, और ज़िंदगी पर सफलता की उम्मीद करना भी अनुचित है। तो ये चीज़ आपने समझ लिया, एक दिक्कत थी, फिर आगे ज़िंदगी ठीक चले। एक और दिक्कत है याद रखना, तैंतीस वर्ष में, थर्टी थ्री ईयर्स के आसपास एक और दिक्कत सैंतीस वर्ष, तो सैंतीस वर्ष तक ये छत्तीस सैंतीस मान के चलो, ये दिक्कत तो है आपकी ज़िंदगी पर। मूल ज़िंदगी आपके सैंतीस वर्ष के बाद देखो, सैंतीस में है एक तरक्की, अड़तीस में, उनचालीस में, चालीस में, इकतालीस में में है, फिर तकरीबन पैंतालीस में, में छियालीस में, एक बड़ी तरक्की आपकी ज़िंदगी पर ये अड़तालीस में, पचास में है, आगे भी पचपन में भी अच्छी है, जीवन रेखा बड़ी स्पष्ट है। और यहाँ पर से केतु पर्वत पर बड़ा गजब का फिश बना है, ये फिश देख के ही मैं बड़ा प्रभावित हो गया, बड़ी ही अच्छी वाइब्स आई हमें, जहाँ पर से जातक की ज़िंदगी बड़ी अच्छी रहती है और आगे भी बड़ी मसूर ज़िंदगी बीतोगे, बहुत ही अच्छी ज़िंदगी बिताओगे। आपकी पचपनवें साठवें वर्ष के बाद भी ज़िंदगी बड़ी अच्छी है, बड़ी कंफर्टेबल है, कोई राहु रेखा नहीं है। तीन चार ही राहु रेखा आपके हथेली पर थे जो कहीं ना कहीं आपकी ज़िंदगी पर परस्पर समस्याओं को दर्शा रहे थे। तो उस समस्याओं को लेके जो मैं उपाय दूँगा उसको तो कर ही लेना, और आगे पूरा पूरा केयर करना कि अपने ज़िंदगी को सही डायरेक्शन से ले चलो आप, अच्छा रहेगा आपके लिए। तो ये इनके जीवन रेखा का विश्लेषण था, ये इनके क्वेश्चन ही कवर कर दिया मैंने। अभी इनकी पॉजिटिव चीज़ को हम देखेंगे। तो पॉजिटिव चीज़ में प्रोग्रेस लाइन कंटिन्यू बेसिस पर थी, और भाग्य रेखा बचपन से तो बड़ी अच्छी थी, पैसे की दिक्कत तो नहीं होती, मनी बंद से ही चली है, लेकिन यहीं पर से थोड़ी गड़बड़ हो गई ना, तो आदत में सुधार लाई। छत्तीसवें वर्ष के बाद की बड़ी अच्छी है, और एक क्रॉस था तो बन ही गया, और एक अच्छी मस्तिष्क रेखा है, थोड़ी छोटी है, थोड़ी बड़ी अभी हो रही है, मतलब ऐसे जातक ना थोड़े केयरलेस तो होते हैं, बहुत ज़्यादा ही केयरलेस होते हैं। बाकी हृदय रेखा बड़ी अच्छी है। हाँ, एक बात दिमाग में जरूर चलता रहेगा कि पैसे मुझे कमाना है बहुत ज़्यादा, और एक स्ट्रांग लाइन से जो बड़ी दूर की यात्राओं का परिचय कराती है। ऐसे लोगों की यात्राएं ना बड़ी दूर की होती है, ये तो मैं स्पष्ट ही देख रहा हूँ। आगे भी आपकी देखो तो भाग्य रेखा बड़ी अच्छी है, तो ये भाग्य रेखा के ब्रांचेस आगे चढ़ रहे हैं। और यहाँ से भी एक आपकी ये जो है ना, ये एक डिस्टर्ब शुक्र वलय है, जो जातक का मूड स्विंग बहुत ज़्यादा होता है, बहुत ज़्यादा होता है। और यहाँ से भी देखो एक, एक लाइन्स तो ये बन रही है जो कि इसको हम भाग्य रेखा का ब्रांच मान सकते हैं। सरकारी क्षेत्र से धन लाभ के योग को दर्शा रही है, बैठे बैठाए जिंदगी पर धन आगमन को दर्शा रही है। फिर देखिए एक बुद्ध रेखा बन रही है जो ये पॉजिटिव वाइब्स को दर्शा रही है, लेकिन ये भी प्रॉपर बनी नहीं है। जब तक ये बनेगी नहीं तब तक इसके फायदे का आकलन हम करेंगे नहीं।
और बुद्ध पे कई लाइन से इंसान बहुत तेज तर्राक होते हैं और तेज़ी से ही ज़िंदगी को जीना चाहिए। लाइन ऑफ़ एजुकेशन बड़ा अच्छा है तो बातों को बड़ी गहराई से समझते हो और बातों को बड़ी गहराई से समझना भी चाहिए। और मैं जो बता रहा हूँ आपको उसको तो समझ ही लेना, उसको तो समझना आपके लिए बड़ा अच्छा रहेगा, नहीं तो फिर समस्याएँ ज़िंदगी पर परस्पर आपके बनी रहेगी, इस बात का ध्यान रखना। तो जो बातों को मैं बता रहा हूँ, जिस बातों का मैं विचार कर रहा हूँ, उसको समझ ही लेना बढ़िया से। चलिए जी, ये इनकी पॉजिटिविटी थी। अभी कुछ नेगेटिव चीज़ों पर हम विचार करेंगे। तो नेगेटिव चीज़ों में कुछ राहु रेखा के संदर्भ में आपके तरफ़ पर अवस्थित है, जैसे कि ये देख लो, इसको तो मैंने समझा ही दिया। और डिस्टर्ब शुक्र वाला, इससे ज़्यादा नेगेटिविटी क्या हो सकती है, इंसान का मूड ही हमेशा फ्लक्चुएट करते रहेगा। तो मूड को फ्लक्चुएशन से बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप मेडिटेशन का सहारा लो। बाकी कुछ और रेमेडी मैं दूंगा। बाकी बृहस्पति थोड़ी ज़्यादा ही गड़बड़ थी, जहाँ पर से ये समस्याओं को तो दर्शाती ही दर्शाती है। अब समस्याएं प्रारंभिक समय में होती है, सर्किल खराब होता है, गलत आदतों को पकड़ते हैं, ये सब प्रकार की समस्याएं होती है, तो वो सब मत ही करो तो उचित रहेगा आपके लिए। तो ये इनकी अवस्थाएं थी अतले पर, पॉजिटिव नेगेटिव और इनके प्रश्न। अभी इनके अतले का आप पूर्णतः विश्लेषण करेंगे, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करेंगे। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, देखे, सीखे, समझे। स्क्वायर स्पा में मध्यम एज के बाद सफलता को पाता है। अगर मेहनत किया ना तो सफलता जिंदगी पर झक मार के आपके पीछे आएगी, बहुत जबरदस्त सफल होने वाले हो। सारे ही प्लान्स लगभग लगभग ठीक है बृहस्पति को छोड़ के, तो इसका तो अच्छा फल आता है जिंदगी पर। पैंसठ परसेंट राज्यों का फल, लाइफ अच्छा ही बीतता है, ना बीतने का तो बात ही नहीं है। गुलाबी हथेली धन को अट्रैक्ट करती है, जब भी पैसे की आवश्यकता हो कहीं ना कहीं से आपके पास आ ही जाता है। एक ज़बरदस्त आपका थंब, इच्छा शक्ति बड़ी खतरनाक है। और आपकी ये देखो यवा आकृति है, जब भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी ज़रूर मिल जाएगी। और डिज़ायर्स के बड़े अच्छे लाइन्स है, तो व्यक्ति काफ़ी महत्वाकांक्षी होते हैं। इस चीज़ का ये परिचय करा रही इच्छा तक और तर्क शक्ति बड़ी ही खतरनाक है। जातक बड़े ही अच्छे इच्छा शक्ति और तर्क शक्ति के मालिक है। ये आपकी हथेली मुझे स्पष्ट ही बता रही है, जहाँ पर से ज़िंदगी तो बदलती ही बदलती है, जहाँ पर से ज़िंदगी पर सफलताएं आती ही आती हैं। इस चीज़ का ये परिचय करा है, तो ज़बरदस्त आपका थंब है। और ऐसे लोग की झुकने वाली पर्सनैलिटी नहीं होती, और सपोर्ट तो इतना आसानी से मिलता है ना, जब भी सपोर्ट की आवश्यकता पड़ती है कहीं ना कहीं से आपके पास सपोर्ट खींचा चला आता है। और थोड़ा सेकेंड फलेंज कम आ, मतलब मांसल है, तो कभी कभार सम्मान की रक्षा करने में थोड़ी समस्या है। तो सम्मान की रक्षा करने का अर्थ है किसी से उलझ गए, कोई आप पर चढ़ गया, तो ये भी सम्मान की रक्षा करने में थोड़ी समस्याओं को दर्शाती है। तो जल्दी उलझो मत किसी से, क्योंकि गुस्सैल प्रवृत्ति के हो, गुस्सा तो आपके आ ही जाएगा आपके, मतलब आप कंट्रोल नहीं कर पाओगे। उसके लिए मैं आपको उपाय दूंगा जो करना आपके लिए काफ़ी ज़रूरी है। अभी देखो समझदारी के लोग काफ़ी अच्छे, जातक बहुत समझदार होते हैं और फिंगर पर कई लाइन्स अवस्थित हैं। ये दर्शाती है जातक के अच्छाई को, जातक बड़े अच्छे हैं और अच्छे तरीके से अपनी ज़िंदगी को जीते हैं। सारे अच्छाई के नेचर का ये परिचय करा रही है। फिर देखिए स्ट्रांग ये लाइन थोड़ी इंट्रोवर्ट पर्सनैलिटी का ये परिचय तो करा रही है। बाकी यहाँ से ट्रेंड कर रही है, धार्मिक आस्था बड़ी अच्छी है। सैटर्न फिंगर लंबी है, काफ़ी मेहनती है। सूर्य फिंगर लंबी है, काफ़ी हिम्मती है। बुध फिंगर तकरीबन फर्स्ट फैलेंज के ऊपर है। तो कम्युनिकेशन स्किल वाइज काफ़ी प्रबल, वाकपटुता काफ़ी अच्छी होती है, अपनी भावनाओं को दूसरे के समक्ष रख पाएंगे और बहुत ही आराम से समझा पाएंगे, और इसमें कोई बुराई भी नहीं है, समझाना ही चाहिए। और ये तो एक बहुत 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 अच्छी बात है कि ऐसे लोग अपनी भावनाओं को समझा पाते, इससे बड़ी बात और क्या ही हो सकती है ज़िंदगी पर।
ये तो बड़ा ज़बरदस्त है। बाकी फिंगर लंबे खड़े, अच्छी क्रिएटिविटी का ये परिचय करा रही है, इस चीज़ का ये परिचय करा रही है। ज़बरदस्त क्रिएटिव पर्सन है, मतलब कुछ लाइफ में करना है और ये वाली इच्छा तो आपकी परस्पर बनी ही रहेगी, इसमें तो विशेष कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है। फिर चलिए आगे चलते हैं आपके हथेली पर और भी चीज़ों को हम दिखाएंगे। आपकी बृहस्पति, ये बृहस्पति जो है ना थोड़ी सी गड़बड़ तो है, ये प्रारंभिक समय में तकलीफों को दर्शाती है, ये प्रारंभिक समय में तकलीफों को दर्शाती ही दर्शाती है, ये बड़ा ही स्पष्ट मैं देख पा रहा हूँ। और बाकी ये बृहस्पति आपकी बत्तीसवें साल के बाद की ठीक है, और ये पर आपके लाइंस कुछ परोपकारी लाइंस है तो सेवा भी नेचर है, लेकिन शुरुआती दौर में थोड़ी समस्याओं फ्लक्चुएशंस को तो ये दर्शाती ही है। तो बत्तीस साल के बाद की ज़िंदगी आपकी काफ़ी अच्छी दिख रही है हमें, इस चीज़ का ये परिचय करा रही है। और शुरुआती दौर में मस्तिष्क रेखा पर कुछ यवा आकृति थी तो काफ़ी ज़्यादा असमंजस में है, आज भी है। अभी उनतीस साल की आयु एक दबाव तो मुझे दिख ही रहा है, उस दबाव को कम करने के लिए हो सकता है जातक कुछ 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 ट्राई करते रहे। एक उनतीसवें साल में दबाव है, उसके बाद भी ज़िंदगी थोड़ी ठीक है। एक ये छब्बीसवें साल में था, ये एक आपकी तीसवें साल में दबाव है, फिर एक पैंतीस साल में, एक सैंतीस साल में। ये सैंतीस साल का तो नहीं, पैंतीस साल में तो है, पैंतीस के बाद ज़िंदगी फिर भी ठीक है। थोड़ी दो मुखी माइंड रेखा बन रही है तो कहीं ना कहीं फ्लक्चुएशन से बचा रही है। और ज़बरदस्त आपकी हृदय रेखा, और ये वाली जो एक ब्रांच है ना, ये एक डिस्टर्ब शुक्र वलय है जो जातक को थोड़ा डिस्टर्ब करती है। बाकी बैलेंस अच्छा है, काफ़ी अच्छे मतलब शानदार व्यक्तित्व के व्यक्ति हैं आप, और चीज़ों को बहुत ही अच्छे तरीके से समझते हैं और बहुत ही अच्छे तरीके से करना चाहते हैं, इस चीज़ का ये परिचय करा रही है। बाकी यहाँ पर से देखो थोड़ी डिस्टर्ब शुक्र वलय, थोड़ा मूड स्विंग के प्रॉब्लम्स को इंडिकेट करते, थोड़ा फ्लक्चुएशंस रहेंगे। बाकी ये भाग्य रेखा के अच्छे ब्रांचेस आपके ज़िंदगी पर हैं तो भाग्य का साथ मिलेगा। और यहाँ पर से कुछ आपके गुस्सैल प्रवृत्ति का इशारा करा रही है। बाकी ये दबाव है तो व्यक्ति गजब के मेहनती है, और बाकी मस्तिष्क रेखा हृदय रेखा में विशेष कोई समस्या वाली बात भी नहीं है। और आगे भी एक ज़बरदस्त आपकी लाइन ऑफ एजुकेशन, ये तो बड़ा कमाल का है। और भाग्य रेखा ज़िंदगी के लास्ट तक चली, इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है। लाइन ऑफ एजुकेशन इतना कमाल का है ना कि मैं इस विषय पर आपको क्या ही बोलूँ, मुझे तो मज़ा आ गया देख के। और ये आपकी एक ज़बरदस्त देखो तो स्ट्रांग आपकी दो लाइंस, मतलब ये सूर्य रेखा के बड़े अच्छे ब्रांचेस हैं। तो जातक की क्लैरिटी का ये परिचय कराती है, जातक कितने क्लियर हैं और कितने ज़्यादा समझदार। अगर आप समझदारी से कार्य करेंगे तो और आगे बढ़ पाएंगे, ये इस चीज़ का परिचय करा रही है। और दोनों सन मरकरी बड़ा ज़बरदस्त है, ये आपकी दो तीन लाइन्स है, ये दर्शाती हैं कि जातक कितने तेज हैं और तेज़ी से अपनी ज़िंदगी को जीते और अपनी ज़िंदगी को तेज़ी से ही जीना चाहिए। हालांकि ये एक लाइन्स को हम पैतृक संपत्ति के साथ के तरफ भी इशारा करते हैं, तो इस केस में जातक को पैतृक संपत्ति का साथ भी मिलता है, ये इस चीज़ का भी परिचय कराते हैं जो कि बड़ा स्पष्ट मुझे दिख रहा है। तो ये तो बड़ी अच्छी बात है और बड़ी अच्छी चीज़ है। आगे देखिए दोनों मंगल बड़ा ज़बरदस्त है, तो जातक काफ़ी पराक्रमी, पराक्रम हद से ज़्यादा, कुछ करने का डेडिकेशन बड़ा ही शानदार और बड़े ही डेडिकेशन के साथ किसी भी कार्य को आप करते हैं और बड़े ही समर्पित तरीके से, और पराक्रम इतना ज़्यादा कि घबराते हैं ही नहीं। और बहुत जल्दी आप ठीक हो जाएंगे, जो आपकी बीमारी चल रही है, जो आपका एक्सीडेंट हुआ था, बहुत जल्दी ठीक हो जाएंगी, हो जाएंगे आप, क्योंकि राहु रेखा का एक समय था और एक दो एज में परहेज करना है जो मैंने आपको बताया था, और ये इनके प्रश्न भी थे। बाकी दोनों मंगल बड़ा खतरनाक, आयु दीर्घायु, स्वास्थ्य की प्रॉब्लम तो नहीं होती है, ठुकवा लिया, इनके पैर लग गई, इनके पैर में चोट।
तो ये क्या है ना, ये राहु रेखा का समय था और थोड़ी आपकी आदतें भी खराब थी, तो इसके लिए उपाय मैं दूंगा आपको। बाकी और भी आगे चलते हैं हम। और एक ज़बरदस्त आपका चंद्रमा है, पैसे की फ्लो बनी रहेगी और स्ट्रांग लाइन से ये दर्शाती है कुछ विशेषकर यात्राओं को। चंद्रमा बढ़िया है, घर से दूर दूर का उन्नति तो होता है, लेकिन विशेषकर ये लोग घर में ही अपना समय को बिताते हैं। और ज़बरदस्त भाग्य रेखा है और ज़बरदस्त फिशनुमा आकृति, बहुत पैसे देता है ये। और छत्तीस के बाद भाग्य रेखा अच्छी है, तैंतीस के बाद थोड़ी गड़बड़ है, छत्तीस के बाद बड़ी कमाल की है और आगे भी भाग्य रेखा बड़ी धमाल है। और मिस्टीरियस क्रॉस तो है, ये कुछ प्रॉपर्टी के योग आपके छत्तीस के बाद ही डेवलप कर रहे हैं, प्रॉपर्टी तो जिंदगी पर मिलता ही है। शुक्र पर स्ट्रेस है तो कुछ प्रारंभिक स्ट्रेस है। बाकी मनी मैनेजमेंट काफ़ी अच्छा है, बहुत ज़बरदस्त। शादी के बाद की भाग्योदय, बृहस्पति गड़बड़ है, थोड़ी शादी में दिक्कतें होंगी, थोड़ी अड़चने आएंगी। बाकी मंगल बड़ा ज़बरदस्त, चंद्रमा बड़ा ज़बरदस्त है, एक बार शादी होने के बाद तो टेंशन नहीं होगा। इस बृहस्पति का उपाय आपको करना चाहिए, वो तो मैं आपको दे ही दूंगा। बाकी लग्जरी के प्रॉपर सुख है आपके हथेली पर अवस्थित। मंगल बड़ा ज़बरदस्त है, कुछ टेंशन के लाइन फालतू का सोचोगे। बाकी मंगल रेखा बड़ी ज़बरदस्त है और जीवन रेखा बड़ी एक्यूरेट है, जहाँ पर से ऐसे जातक बड़े ही अच्छे लाइफ को जीते हैं। लेकिन हाँ, राहु रेखा के पीरियड में समस्या आएंगी, इस चीज़ का ध्यान रखना, बाकी विशेष कोई दिक्कत नहीं है। एक बुध रेखा बन रही है, ये जितनी ज़्यादा क्लियर होती जाएगी उतनी ज़्यादा सफलता को दर्शाती है। तो ये था इनके का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली में सस्ते का दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।